हुआ है दोस्तों किसे हैं आज हमने में में थोड़ा से लेके अपडेट लेके आयता है सुला मर्स 2019 है और यहां पे जिंक क्रूड वायल और गुल्ड के बारे में थोड़ा अपडेट लेके आ रहे हैं और कौन-कौन से टॉप गेनर और टॉप लूजर रहे आपके 15 मार्च क अब घूald मेंवी कोपर ना और डॉर्वड बैटल भी दा यह सब सब टॉप गेनर के रूपपे रहे है अगर टॉप लूजर के बात करो तो लीड रह लेड मीनी रहे जिंग मेनी राह जिंग राह नेचुरल गैस राह अलवोनियम मीनी कोडवाल मीनी कोडवाल मीनी और निकेल यह से तोड़ल टोपी रुख़े सब्दता जो तो यहां से पुरा खत्म यह इसको यहां पेंगे तो नीचे की ओर्रेंगों तो नीचे की ओर तो उपालेंब वाइन अची नहीं है ते अब लेकर उपर तो गया था तो अगर यह पैट्रन आत हो सकता है कि आपको एक बार जिंक को 187 के ओर जाते वह इसको दिख सकता है अगर जिक को डेली बैटर्टन पे तो आप देख रहे हैं कि मीड़ पॉइंट तो 195 उसको ब्रेक किया है और ब्रेक करके नीचे की और प्लूजिन दिया है तो कहीं न कहीं यह ब्रेक करके और हुज बॉल्यूम के साथ आप देख रहे हैं यहां पर अच्छे बॉल्यूम के साथ इसको तोड़ रहा है और यहां पर आपको इंडिसीजिव केंडल भी बना हुआ है तो यहां के बाद एक नीचे की और लगता है और यहां पर देखने की कोशिस करें यह देखिए अच्छा कासा उपर की और जा रहा है इंडिसीजिव केंडल एक बार यहां पर कल की और तो बनते वह दिखा है बट यह जो विकली पैटन में बता रहा है उससे यही सोहर है कि यह उपर की और जाएगा और 62 के रस्ते को टच कर सकता है तो क्रोड में खरिदारी बंत है डबलो टी आई इंडिया कुरूट की बात करें तो यहां पर भी सेम है 3823 का इस्टॉपलोस है अपना नीचे की और मिडे पॉंट है और उपर की और चार-500 है तो यहां पर भी जो पॉजिशन मनता बाइंग पॉजिशन मन रही है विकली बेस यह उपर की और जाते वह दिखता है डेली बेसिस पे एक उपर की इंडिसिजिव केंडल बना हैमर टाइप में अपर हैमर बना इससे यह यह पर की और जाते वह आपको कुल में दिखें गोल में पैटन डाउन की और बन रहा है और यह देखें तो अपने जो विकली पैटन भी यह मिडे तीस आठीजिशन दिया है और कंटिन्यू एक डाउन फॉल का पैटन बना हुआ है इसमें तो गोल्ड में विक्नेस देखने को हो रही है हो सकते हैं 31,000 और 3,900 जो विकली बेस पर है वहां जाते हुए गोल्ड आपको दिखें और डिली बेस पर कहें तो लेड़ी की आपने मिट को तोड़ करके 32,600 बाउन को तोड़के 31,330 की और जाते हुए अगर सर दिख रहा है तो दोनों में किसी में भी देखें तो यह नीचे की और जाते हुए दिख रहा है तो गोल्ड में थोड़ा विक्वाली हो सकता आपको अगर मैं फ्यूचर गोल्ड इसकी बात करूँ तो 302 प्य क्लोजिंग दिया है बट पैटन नीचे की और बना हुए है यहां पर एक हैमर मारा उपर की और नीचे की और लि जाएगा बड़ी उपर साइट जा चुका है तो नीचे की और हो सकता फिर सलते हुए आपको बारो से कतर की और जाते हुए दिखिया आपको तो गोल्ड में विक्वाली लगता है कि हावी रहेगा और विक्ली बेसिस में अगर इसको देखने की कोशिस करें तो गोल्ड पासवासी यहां पर जाएगा और उसको तोड़ता है तो 1240 की और तो गोल्ड थोड़ा से लगता है कि कुल्ड में थोड़ी मजबूती दिखती है जिंग में थोड़ा कमजोरी दिखता है तो नेक्स्ट विक के लिए यह कॉम्डिटी में थोड़ा सा अफडेट था मेरे कह करने से कोई भी पोजिशन मार्केट में मत बनेएगा आप पोजिशन मार्केट में बनाने से पिर अपने फैनेशन अडवाईसर से जरूर से जरूर बात करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दल्यवाद